जय सनातन धर्म की। प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दर्शकों, बहुत सारी चर्चाएँ होती हैं कि आखिर सनातन है क्या। हम अपने आप को सनातनी मानते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि वास्तव में सनातन है क्या। जब आप मंदिर में जाते हैं तो मंदिर में जाने के बाद आप भगवान के सामने हाथ जोड़कर आँख बंद कर लेते हैं। आप जब आँख बंद करके अपने भीतर उसको देखने की कोशिश करते हैं, ये सनातन है। और यही काम एक मुसलमान भी करता है, मस्जिद में जाता है और वहाँ जाकर के भी वो आँख बंद करके अपने भीतर में उस अल्लाह को देखने की कोशिश करता है, उसको जानने की कोशिश करता है, अपना कनेक्शन उसके साथ जोड़ने की कोशिश करता है। यहाँ सनातन है। यानी हम कोई भी धर्म को मानते हों, लेकिन जब हम उस धर्म स्थल पर जाते हैं तो स्वतः ही हमारे अपने हाथ जुड़ जाते हैं, हमारी आँखें बंद होती हैं और हम अपने उसको जिसको जानने के लिए हम वहाँ आए हैं, उसको जानने की प्रक्रिया में हम आँख बंद कर लेते हैं। ये सनातन है। यानी सनातन का मतलब ये होता है कि जिस कार्य को आप कर रहे हैं, जो कार्य आप कर रहे हैं उसके परिणाम यदि सबके लिए समान है तो समझ लीजिए कि वहाँ सनातन व्याप्त है। इसीलिए हम किसी भी पूजा पद्धति को अपनाएँ, लेकिन उस पूजा पद्धति के साथ में हमारी एक भावना जुड़ी होती है, वो भावना सबकी एक है, इसीलिए वहाँ पर भी सनातन व्याप्त है। इसीलिए आप देखिए, हर व्यक्ति को अपने तरीके से की गई पूजा पद्धति के द्वारा भी अगर वो सनातन के साथ जुड़ करके उस कार्य को कर रहा है तो उसके जीवन के अंदर उस पूजा पद्धति से भी अच्छे परिणाम जरूर आते हैं। यानी फिर हम अपने जीवन के अंदर उन परिणामों को अवश्य प्राप्त करते हैं जिन परिणामों को प्राप्त करना हमारा अधिकार भी है। क्योंकि जो कर्म हम सनातन के साथ जुड़ करके करेंगे, उस कर्म के अंदर कभी भी अपूर्णता नहीं हो सकती और उस कर्म का कभी आपको प्रतिफल ना मिले ऐसा हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि जब आप सनातन के साथ जुड़कर कार्य करते हैं तो इस ब्रह्मांड के सातों आयाम आपके साथ कनेक्ट होते हैं। जब ब्रह्मांड के सातों आयाम कनेक्ट होंगे तो आप ये मानिए कि आपके उस कर्म के अंदर वो सारी शक्तियाँ मौजूद होंगी जो आपको उनके परिणाम देने की क्षमता रखती है। और आप सोचिए कि जब सारी शक्तियाँ आपके साथ कनेक्ट है परिणाम देने के लिए, तो फिर उस चीज का परिणाम आपको ना मिले, ऐसा कैसे संभव हो सकता है? इसीलिए सनातन को पहचानिए, सनातन हमारे हर कर्म में मौजूद है। इसीलिए आप देखिए दर्शकों, इस प्रकृति की बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जहाँ ये सनातन व्याप्त है और वहाँ उनके कार्य में कभी भी कोई मतभेद आपको देखने को नहीं मिलेगा।
माँ के गर्भ में शिशु नौ माह रहता है, चाहे फिर हम किसी भी धर्म से संबंधित क्यों ना हो, हमारे जन्म लेने की प्रक्रिया तो एक ही है, इसीलिए वहाँ सनातन व्याप्त है। इसीलिए दर्शकों, इस संसार में जो कुछ भी है, जो शाश्वत है, जिस कार्य को आप कर रहे हैं, उसके जो परिणाम आपको मिल रहे हैं, यदि वही परिणाम इस संसार का कोई भी व्यक्ति उस कार्य को करेगा तो उसको भी वही परिणाम प्राप्त होगा, तो समझ लीजिए कि वहाँ सनातन है। इसीलिए सनातन को पहचानना, सनातन के कर्म को पहचानना कोई मुश्किल काम नहीं है। और जिस दिन इंसान सनातन को पहचान जाएगा, उसके सारे संशय भी दूर हो जाएंगे, उसके सारे मतभेद दूर हो जाएंगे, उसका ज्ञान का चक्षु भी खुल जाएगा और उस दिन परमात्मा फिर उससे कहीं दूर भी नहीं होगा। इसीलिए दर्शकों, सनातन प्रक्रिया, सनातन धर्म, सनातन शाश्वत, ये इतना विस्तृत है, इसकी व्याख्या अगर हम करने लगे तो एक जन्म भी कम पड़ेगा। इसीलिए केवल सनातन को पकड़ कर रखिए, सनातन से जुड़कर रहिए। जीवन के अंदर इस ब्रह्मांड की तमाम शक्तियां आपके भीतर स्वतः ही प्रकट होंगी, आपको कहीं जाने की आवश्यकता ही नहीं होगी। उम्मीद करता हूं दर्शकों, मेरा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।